जय जवान जय किसान, भारत माता की जय, इनकलाब जिंदाबाद, इनकलाब जिंदाबाद।
किसान आंदोलन को पूरे 50 दिन पूरे हो चुके हैं। ऐसे में जिस देश में जय जवान जय किसान का नारा दिया जाता हो, वहां पर किसानों के समर्थन में अब पूर्व सैनिक भी उतर चुके हैं। ये यूपी गेट मौजूद हूं मैं इस समय, गाजीपुर बॉर्डर है और यहां पर कुछ पूर्व सैनिक हैं जो मेरे साथ मौजूद हैं, जो अपने संगठन के साथ यहां पर डेरा जमाए हुए हैं। सर, 50 दिन पूरे हो गए इस आंदोलन को, स्थिति अभी भी डेडलॉक की बनी हुई है, दोनों तरफ से अपनी अपनी जो बात है वो रखी जा रही है, लेकिन बीच का रास्ता नहीं निकल रहा है। क्या परेशानी है?
दिल में बुलबुले हों तो आसमां को झुकते देखा है, अहो बाजुओं में दमखम तो पहाड़ों को हिलते देखा है। नहीं चूम लेती मंजिलें, नहीं चूम लेती मंजिलें यूं ही किसी के कदमों को, तूफान ये जोशो तमन्नाओं में मुश्किलों को ढलते देखा है, मुश्किलों को ढलते देखा है। मैं Manidev Chaturvedi, retired BSF, Banaras से।
सुप्रीम कोर्ट का फैसला आता है, सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि 4 सदस्यीय कमेटी बनाई जाएगी, इसके बाद भी किसानों ने इसे सरासर नकार दिया है, इसके पीछे क्या वजह बनी?
क्यों? इतिहास गवाह है, पहले कमेटी बनी उसका हश्र क्या हुआ। मैं कहता हूं आज आरोप लग रहे हैं हमारी तरफ से कि वो उनके आदमी है, समझ सकते हैं सोशल मीडिया पर, Twitter पर उनकी सारी बयानबाजी किसान बिल के पक्ष में है। तो मैं कहता हूं कि जब हम कहेंगे हमारा तो कहेंगे उनका है, तो इसका सीधा सा है अर्थ ये कि समिति मतलब कि संसद में जो एक स्वस्थ लोकतंत्र का तरीका है, आप लोगों से परामर्श करें, पूछें किसानों से, किसानों के नेताओं, किसानों नेताओं से, किसी वैज्ञानिकों, सबसे बुद्धियों से मिल करके फिर संसद के पटल पर रखें, दोनों सदनों में, सदनों में बहस करवाएं, चर्चा करवाएं, उसके बाद ये स्वस्थ प्रक्रिया समिति वहाँ नहीं, समिति यहाँ सदन में होनी चाहिए। ये निश्चित रूप से हमारे आहत होंगे, पीड़ित होंगे, 10 दिन रिपोर्ट आएगी, आखिर कब तक ये मरते रहेंगे, कब तक ये देश जलता रहेगा, आखिर कब तक? माननीय सुप्रीम कोर्ट बताए, माननीय आपकी जो भारतीय संसद बताए।
इस सर ने सदन का जिक्र किया, कानून सदन से ही पारित हुआ था, इसके बाद अब जो स्थिति बनी हुई है, किसान भी पीछे नहीं हट रहे हैं, सरकार भी पीछे नहीं हट रही है, बीच का रास्ता कैसे निकलेगा?
जी, बीच का रास्ता ये है कि माननीय सुप्रीम कोर्ट ने जो इस पे रोक लगाई है वो आंशिक रूप से लगाई है। तो सबसे पहले तो मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि वो रोक पूर्ण रूप से लगे और उसके बाद समय दिया जाए, और अगर इनको लगता है कि हम सही कर रहे हैं तो ये 2024 का जो लोकसभा चुनाव है उसमें अपने मैनिफेस्टो में इसको लेके आएँ जनता के सामने कि हम तीनों कृषि बिल लेके आएंगे, न्यूनतम समर्थन मूल्य पे हम कोई कानून नहीं बनाएंगे, न्यूनतम समर्थन मूल्य जैसे है वैसे ही रहेगा, था है रहेगा, सेम इसी एज it is, इसी एजेंडे पे ये चुनाव लड़ें। देश की जनता अगर इनको बहुमत देती है, इनको सत्ता की चाबी सौंपती है, तो हम हंसते हंसते स्वीकार कर लेंगे फिर इन तीनों कृषि कानूनों को।
देश में गणतंत्र दिवस 26 जनवरी को आने वाला है, 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस मनाया जाता है, ऐसे दिन एक बड़े प्रदर्शन की तैयारी है, इसको किस नज़र से देखते हैं आप?
जी, प्रदर्शन नहीं है ये, ये तो एक पर्व है, इसको प्रदर्शन का नाम जो दिया जा रहा है।
जो किसान आंदोलन, जो किसान जो प्रदर्शन करने जा रहे हैं, मैं उसकी बात कर रहा हूँ। ट्रैक्टर रैली की एक मॉक ड्रिल भी की गई थी, तैयारियां जिस तरीके से चल रही हैं।
किसान, किसान इस पर्व में शामिल होना चाह रहे हैं, तो किस, किस अधिकार से आप उनको रोकोगे?
आप अगर उनको रोकते हो तो आपको बताना पड़ेगा कि संविधान के तहत कहाँ पे लिखा हुआ है कि एक जवान, किसान, मजदूर, एक आम आदमी, गरीब आदमी क्यों नहीं गणतंत्र दिवस की परेड में आ सकता? क्या वहाँ पे सिर्फ नेता, अभिनेता या जो पूंजीपति लोग हैं वही आ सकते हैं? क्या यही संविधान है हमारा? तो आप किसके तहत रोकेंगे?
नहीं, सुनने समझने के लिए बेहतर है, लेकिन प्रैक्टिकल नहीं हो पाता, क्योंकि इतने सारे लोग अगर एक साथ वहाँ पहुँच जाते हैं तो कैसे उनको संभालना, व्यवस्थाएं कैसे हो पाएंगी?
जी, व्यवस्था के लिए पुलिस है और अर्धसैनिक बल हैं और हम लोग खुद डिसिप्लिन वाले लोग हैं। जो किसान हैं, पचास दिन हो गए आज इनको, इतनी शहादतें हो गई इनकी, सत्तर से ऊपर लगभग सेवेंटी फोर शहादतें हो गई। तो आप ये खुद सोचो कि सरकार ने तो दो शब्द श्रद्धांजलि के भी नहीं बोले, लेकिन आप इनका हौसला देखिए कि इन्होंने किसी के सामने अपना रोना भी नहीं रोया कि हाँ हमारी इतनी शहादतें हो गई तो आपने क्यों नहीं श्रद्धांजलि दी। वो उन जनता देख रही है, भगवान देख रहा है। न्याय अगर कहीं है और ऊपर वाले की लाठी में बोलते हैं कि आवाज़ नहीं होती।
जी बिल्कुल। जिस देश में जय जवान जय किसान का नारा दिया जाता हो, वहाँ किसान 50 दिनों पे सड़कों पर डटा हुआ है। अभी तक किसी भी तरह की बात नहीं बनी है। सरकार का कोई बड़ा प्रमुख नेता सड़क पर आकर सामने चर्चा नहीं की गई। वार्ताओं का दौर लगातार जारी रहा है। वार्ताएं विफल क्यों हो रही हैं? वार्ताओं के बीच में ऐसा की क्या वजह रह रही है, मुख्य वजह क्या है जिसकी वजह से बात नहीं बन पा रही?
देखिए, वार्ता विफल इसलिए हो रही है कि सरकार के पास कोई पावर नहीं रह गया है। सरकार कारपोरेट घराने के या यूँ कहें कि अडानी अंबानी के अंदर है और उनसे बिना पूछे कोई निर्णय नहीं ले सकती है। और ये बताइए, साठ साल तक कांग्रेस ने जो हुकूमत किया, उसने भी देश को लूटा। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि उसने अच्छा किया, उसने भी ले, ले, लूटा, तभी तो उसको नकारा गया। लेकिन साठ साल में वो जितना मजबूत नहीं हुई उतना ये छः साल में मजबूत हो गई। कहाँ से मजबूत हुई है? इन कारपोरेट घरानों से, अडानी अंबानी से लेकर के आए मजबूत हुई है और इन्हीं से लेकर के ये पैसा खर्च करते हैं।
पूर्व सैनिक होने के लिहाज से आप बाहर से जब देखते हैं तो इन कानूनों में सबसे बड़ी जो समस्या पाते हैं वो क्या है आपकी नज़र में?
इस कानून में सबसे बड़ी समस्या ये है कि ये देखिए, जो जो स्टोर का दिया हुआ है पहले कि जब स्टोर की लिमिट कोई रखा ही नहीं है तो लिमिट हम और आप स्टोर कर सकते हैं क्या कोई? आज छोटा किसान है, नॉर्मल किसान है, उसके पास अगर दस कुंटल अनाज हुआ है तो अगर जो आठ कुंटल वो साल भर का खाने का खर्च है ना, तो साल भर का खाने का वो अपना राशन नहीं रखता, वो सिर्फ दो महीने के लिए रखेगा क्योंकि उसको पैसे की उस समय ज़रूरत है, और वो बाकी राशन दो महीना का रख करके बाकी बिक बेच देगा और फिर दो महीने के बाद वो खरीदेगा, और दो महीने के बाद वो खरीदेगा तो सारा राशन जो है ना, जब पूंजीपति के पास चला जाएगा, पूंजीपति की जो मगरमच्छ टाइप के जो हैं, नॉर्मल वाले नहीं, तो फिर वही जो है कि उसी तीन गुना चौगुना रेट में उसको बेचेंगे और मजबूरन छोटे किसान को लेना पड़ेगा। बड़े किसान तो नहीं मरेंगे, इसमें मरेगा कौन? छोटे किसान, मजदूर।
मतलब सिर्फ मतलब सिर्फ शंका के लिहाज से बात की जा रही है कि शंका है ऐसी।
शंका नहीं, क्लियर क्लियर है, इसमें कोई शंका नहीं है। दूसरी बात ये है कि जो है कि कॉन्ट्रैक्ट खेती है, इसमें तो ये है कि वो अपने हिसाब से अब खेती करेंगे। ये बताइए, जो छोटे किसान है उनके जो भी छोटा ही ज़मीन है, बड़े किसान तो चलो अपना खेती कर रहे हैं, बड़ा है, लेकिन छोटे किसानों के घर पर क्या है, औरतें भी अपना जो मर्जी वो बोती रहती हैं, साग लगाया, सब्जी लगाया, वो और उसके जेंट्स बाहर कमा रहे हैं, लेकिन वो तो सारे एक में जोत देंगे। और यहाँ तक ये भी डर है, कोई जानता नहीं है, लेकिन मैं आपको ये भी बता रहा हूँ कि आज जो है कि किसी का खेत जो है कि मैं अभी की बात बता रहा हूँ, छोड़ दो तो बाद में बात है, अगर जो खेत गुम हो गया है ना तो नक्शे में उसको ढूंढ पाना मुश्किल है। आज ये भी करेंगे कि सारे, हो सकता है कि कंट्रैक्ट फार्मिंग का मतलब कि बड़ा फार्मिंग बनाएंगे, छोटे छोटे।
नहीं नहीं नहीं, कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग का ये मतलब नहीं है।
नहीं सर, एक मिनट। जो सबसे बड़ी दिक्कत किसानों को हो रही है, कोई व्यक्ति अपने जीवन को सुनिश्चित करना चाहता है। मैं चाहता हूं कि मेरी फसल कहाँ बिकेगी, कौन लेगा, कैसे लेगा। अगर हम चाहते हैं, आप कहते हैं, कभी कहते हैं एक देश एक बाजार, तो फिर अब दो मंडियों की आप बात करने लगे, लेकिन हम कहते हैं जो बाहर बैठा व्यापारी है वो भी, हमने क्या मांगा, न्यूनतम मूल्य तो मांगा, मेरी तो उन्नीस गुना बढ़ी, आपकी हज़ार गुना बढ़ी, तो हमको उसी रेट पर वो लेगा। अगर नहीं लेगा तो थाने में बैठा थानेदार किस कानून के तहत तहत उस पर मुकदमा दर्ज करेगा। तो हमें एमएसपी, हमें ये पता ही नहीं है कि हमारा कौन लेगा, कैसे लेगा, कहाँ लेगा। ये सबसे बड़ी हमारी दिक्कत है, इस दिक्कत को दूर किया जाए।
एमएसपी पर क्या समस्या है? एमएसपी पर सरकार कह रही है कि एमएसपी बंद नहीं होगी, जारी रहेगी, इस पर क्या?
तो मैं मैं कह तो रहा हूँ कि कह रही जारी होगी ना, अगर अगर वो बाहर का व्यापारी उस आज्ञा का पालन नहीं करता है तो हम थाने में जाएंगे, सर उन्हें ले अट्ठारह रुपये अड़सठ रुपये।
थाने में आप इससे पहले भी नहीं जा सकते थे। एमएसपी देने के लिए सरकार बाध्य नहीं होती है, कोई कानून नहीं।
तो हम नहीं, हम हम गारंटी चाहते हैं ना। हम पहले की बात छोड़िए, जो मुखिया उससे हम बात कर रहे हैं, हमें एमएसपी पर गारंटी चाहिए और हमने इसमें जोड़ा है। आप स्वामीनाथन आयोग की रिपोर्ट लीजिए, सी टू प्लस फिफ्टी क्या कहता है, वही तो हम कह रहे हैं कि हमें बाहर व्यापारी जो है वो भी हमारे न्यूनतम मूल्य पर ले, अगर नहीं लेता है तो नहीं लेता है तो उस पर कार्रवाई की जाए। तो कार्रवाई तो जब कोई कानून होगा ही नहीं तो थानेदार किस कानून के तहत रिपोर्ट दर्ज करेगा? तो हम हम मौखिक बातों पे नहीं, हमें गारंटी चाहिए। हमको देखिए, हम
लिखित लिखित देने के लिए तैयार है, इससे ज़्यादा क्या गारंटी लेंगे?
कानून, हमें कानून से कम नहीं, कानून से कम नहीं बिल्कुल। देखिए हम ऊपर,
अच्छा एक बात बताइए, चलिए आर्थिक तौर पर एक बात करता हूँ। आर्थिक जो लोग होते हैं वो बताते हैं, इस चीज़ को समझाते हैं। एक लाख अस्सी हज़ार करोड़ का जो है अभी तक उनके पास भंडारण मौजूद है, ठीक है। एमएसपी पे सरकार लेती है, आपको राशन के तौर पर देती है, ठीक है। दो हज़ार रुपये का खरीदती है, आपको बीस रुपये में देती है। इसी तरीके से अगर सरकार खरीदती रहेगी, जो आर्थिक बोझ है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। अगर आप इसको एक इकोनॉमिक एंगल से देखते हैं तो इस बोझ को फिर कौन व्यय करेगा?
मैं कहता हूं कि आपके आंकड़े बताते हैं, सरकार पेश करती है कि आज सत्तर परसेंट लोगों को एक जून का भोजन नहीं मिलता है। अगर आप वो छीन लेंगे, भंडारण उसको नहीं देंगे तो क्या खाएगा? आपने कोरोना काल में देखा, अगर आप पास ऐसी व्यवस्था नहीं होती तो सरकार आज दावे कर रही है कि हम बांट रहे, कहाँ से लाएगा, कहाँ से खरीदेगा, बताइए मुझे।
पोषक तक आदमी को एक जीने के लिए A B C D E के बीमा विटामिन चाहिए, क्या सबको पोषक तत्व मिलते हैं? कहाँ से मिलेंगे? मैं कहता हूँ 2024 में देश में एक भी गरीब नहीं रहेगा। गरीब क्या होगा? सब अमीर हो जाएंगे? नहीं, गरीब मर जाएगा, गरीब मर जाएगा। वही एक व्यवस्था है जो हम उससे जी पाते हैं, राशन लेते हैं। तो निश्चित रूप से ये जो कानून है कहीं ना कहीं कारपोरेट घराने को फायदे में है। आप देखिए हमारा जैसे जैसे जैसे
कारपोरेट घराने के फायदे में कैसे? अगर सरकार एमएसपी पर खर-, अगर सरकार एमएसपी पर खरीदती है तो वो भी आप ही हमारा पैसा होता है, सरकार की जेब का पैसा नहीं होता, हमारा आपका दिया हुआ टैक्स का पैसा होता है, उसी से खरीदती है एमएसपी पर। ये बताइए, इसमें कॉर्पोरेट घराने का बार बार जिक्र कर रहे हैं, कॉर्पोरेट घराने का नाम कैसे आ जाता है?
जी जी आशंका की बात मैं नहीं कर रहा हूँ, पुष्टि के साथ। जब हमारी दालें, दालें जब हम पैदा करते हैं तो हमारा मूल्य क्या होता है? जैसी पैकिंग होता है कैरेट हो जाता है। आज हमसे अस्सी, सत्तर अस्सी लेते हैं, एक सौ बीस में बिक रहा है। वही सरसों का तेल हमारा क्या लेता है, फिर जब बिकता है डेढ़ सौ रुपये किलो। तो कहीं ना कहीं हमारा आज गेहूँ जाइए बीज, आप गोल्ड
सर, आपने सरसों के तेल और दाल का जिक्र किया, आपको पता है एमएसपी जो है तेईस मेन फसलों पर दी जाती है, तो उससे क्या हुआ है, इम्बैलेंस पैदा हो गया है। किसान जो है गेहूं और चावल ज़्यादा उगाने लगे हैं, सरसों का तेल आज भी हम लोग को इंपोर्ट करना पड़ जाता है। ये बताइए, जो ये इम्बैलेंस है तो ये तो बढ़ता ही जाएगा ऐसे।
श्री राम गोल्ड, श्री राम गोल्ड का कीमत गेहूं की बात करिए आप, हम हमारा इस समय हज़ार रुपये बारह सौ रुपये है, और श्री राम गोल्ड आज, आज के डेट में श्री राम गोल्ड बाजार में पता करिए पैकिंग होके सत्तर अस्सी रुपये में आ रहा है। क्या है ये?
इस पर, इस पर सर भी कुछ बोलना चाहते हैं।
बोलिए।
जो दालों वाली या या तेईस फसलों की एमएसपी वाली बात है, इसमें सबसे बड़ा रीज़न ये है कि स्टेट वाइज कुछ स्टेट्स ऐसी हैं जहां धान गेहूं हो सकता है, कुछ स्टेट्स ऐसी हैं जहां ये रुई या कपास नरमा बोलते हैं, ये चीज़ें पैदा नहीं होती।
स्टेट पे भी सर बात करूँ तो पचानवे फीसद जो है पंजाब और हरियाणा के किसानों को फ़ायदा मिलता है एमएसपी का, बाकी राज्यों के किसानों को नहीं मिलता है।
देखिए सर, इसमें किसान, पंजाब और हरियाणा के किसान अपने लिए बहुत ज़्यादा पहले से ही लड़ते रहे। जो हम बात करें यूपी की या बिहार की अदर स्टेट्स की, इन लोगों ने सबसे बड़ी, इन लोग आज ये लोग जागृत हुए हैं, लेकिन पहले ये लोग कुंभकर्ण की नींद सो रहे थे। इन लोगों ने इस तरफ ध्यान नहीं दिया। अगर किसी एक नेता ने आगे बढ़ के इनको जगाना भी चाहा तो इन लोगों ने सिर्फ इतना ही ध्यान रखा कि नहीं, अपना पेट भर रहा है, बस बहुत है, इतने से काम हो जाएगा। सबसे बड़ा रीज़न जो है, सबसे बड़ा रीज़न जो है, ये जो मोदी जी ने चार छः महीने से कोरोना के उसमें राशन फ्री किया है ना, ये सेम वही कारण होगा कि जो थोड़े दिन पहले, दो साल दो साल पहले ये रिलायंस के वो आए थे, ये जियो आया था कुछ दिन, जियो फ्री चला।
नहीं, राशन, राशन मुफ्त करना मोदी सरकार ने नहीं किया था सर, बाकी जितने भी तमाम देश थे वहाँ भी इसी तरीके की प्रणाली का इस्तेमाल किया गया था, गरीब लोगों में चीज़ें राशन बांटी गई थी।
देखो जो वो जो दूसरे देशों की प्रॉब्लम थी ना, उन्होंने खाली राशन में नहीं रखी। कनाडा में उस उन दिनों में कनाडा में था मैं, लॉकडाउन में कनाडा में था उन दिनों में। उन्होंने क्या किया, जो लोग वर्क परमिट, हम तो घूमने गए थे, मैं आपको बात बता रहा हूँ, मेरी बात सुनेंगे।
नहीं सर, अगर राशन ना बांटती फिर क्या करती?
हम लोग तो विजिटर थे, हमारे ऊपर तो कुछ लागू नहीं था, लेकिन जो लोग उन दिनों वर्क परमिट में यहाँ पर पीआर जो जैसे भी थे, उन लोगों को राशन नहीं दिया, उन लोगों के अकाउंट में पैसा डाला गया कि आपके लिए जब तक लॉकडाउन रहेगा, आप लोगों के लिए जो जितनी भी आपकी, चाहे वो मॉर्गेज, होम मॉर्गेज है, चाहे कार मॉर्गेज है, वो स्टॉप कर दी गई। कोई ब्याज नहीं, कोई कुछ नहीं। ठीक है, आपको 20 साल का लोन दिया गया, जब लॉकडाउन खत्म होगा 20 साल तब से शुरू हो जाएंगे। हमारी सरकार ने क्या दिया? सिर्फ चावल और दाल और गेहूं में उलझा के रख दिया सबको। इतना यूएनओ से पैसा आया, सब लोग ये मोदी जी और ये बड़े बड़े नेता डकार गए, पैसा गया कहाँ? इतना बड़े बड़े देशों ने पैसा इकट्ठा करके कंट्रियों को भेजा, वो पैसा कहाँ चला गया? सर, जब उड़ीसा में सुनामी आई थी, मैं उस समय इंग्लैंड में था, मैं अपने जीवन में घूमता ही रहा हूँ। जब सुनामी आई थी, सर मेरी बात सुनेंगे आप, जब सुनामी आई थी तब मैं इंग्लैंड में था।
ये ये
लोगों ने पैसा इकट्ठा किया, इतना पैसा इकट्ठा हुआ, अगर वो पैसा उड़ीसा में लग जाता तो आज उड़ीसा चंडीगढ़ से भी ज़्यादा बढ़िया होता, लेकिन उड़ीसा वहाँ का वहाँ है, वो पैसा कहाँ चला गया? सवाल तो इस बात का। आज मोदी जी कह रहे हैं कि किसान बहुत अच्छा हो जाएगा, कैसे अच्छा हो जाएगा? सिलेंडर भी तो मोदी जी कह रहे थे सस्ता हो जाएगा, सब्सिडी खत्म हो गई, सब सिलेंडर में सब्सिडी पंद्रह रुपये, कल मैंने सिलेंडर भरवाया बारह रुपये की सब्सिडी आई।
नहीं, सौभाग्य योजना का लाभ तो मिला है लोगों को।
दूसरी बात सर, कौन सा लाभ मिला?
क्या लाभ मिला है?
पहले आप अच्छा, आप लाभ की बात बताएं।
फीस जा रही है।
नहीं, पहले आप लाभ की बात बताएं, क्या, क्या लाभ मिला? मार्च में कि, कितने किसानों को नहीं पता है, मार्च में यूरिया का कट्टा नौ सौ रुपये का हो जाएगा, दो सौ अस्सी, दो सौ अड़सठ, छियासठ रुपये का है। बाकी पैसे जो है आपको नगद, अगर आप आड़ती से लेते हैं या कहीं से भी लेते हैं, मोदी जी का ये कहना है सरकार का कि आपको नौ सौ रुपये कट्टा पेमेंट करनी पड़ेगी, बाकी पैसा तीन दिन बाद आपके खाते में आएगा। एक मार्च से ये लागू हो जाएगा, पता नहीं किसान जानते हैं कि नहीं जानते हैं। उसमें क्या होगा, एक दो बार तो आपको सब्सिडी का पैसा आपके खाते में मिलेगा, उसके बाद सेम सिलेंडर वाली कंडीशन आ जाएगी, आपको यूरिया का कट्टा नौ सौ रुपये का मिलेगा। अभी तक कोई किसान नहीं जानता है, लगभग ज़्यादा ज़्यादा दो चार परसेंट जानते होंगे। एक मार्च से लागू हो रहा है, कौन ध्यान दे रहा है सर?
सर, ये बहुत दिलचस्प बात कही आपने कि आप कनाडा भी गए हैं, इंग्लैंड भी गए हैं, आप काफ़ी देश घूमे हैं। वहाँ की जो किस खेती की जो प्रणाली है उसको भी आप समझते होंगे, उसको कभी नज़दीक से आपने देखा होगा। वहाँ में और यहाँ में क्या आपको लगता है कि क्या अंतर है और क्या चेंजेस किए जाने चाहिए, क्या डेवलपमेंट किया जाने चाहिए?
जो लोग अमेरिका, कनाडा, बढ़िया ये जितनी भी यूरोपियन कंट्री है या फॉरेन कंट्रीज हैं, जो सुविधाएं वो लोग दे रहे हैं, मोदी जी दोबारा जन्म ले लेंगे तब भी नहीं दे पाएंगे।
कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग तो वहाँ पर होती है, अमेरिका का जिक्र करूँ तो।
देखो सर, वहाँ हज़ार हज़ार दो दो हज़ार एकड़ के फार्म है, दो चार दस एकड़ वाले फार्मर नहीं है। मोदी जी ये जो कारपोरेटर से मिल करके ये करना चाहते हैं, मान लो मेरे पास पचास एकड़ का प्लॉट है, मेरे पास में मेरे गरीब भाई का दस एक एकड़ का प्लॉट है, उसके बाद दूसरे का दो बीघा प्लॉट है, मेरी तो कारपोरेट में चले जाएगी, कोई बात नहीं, बड़ा किसान है एक बार को बर्दाश्त कर जाएगा। ये बेचारा जो उसी में से कमाता खाता, उसी में से बचाता, ये कहाँ जाएंगे? आप अब अगर कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग हो जाती है, आप अपने लिए सब्जी तक नहीं वो अपने खेत में बो पाएंगे, वो भी आपको बाजार से लेके खानी पड़ेगी। कहाँ जाएगा गरीब आदमी? ढाई सौ रुपये, दो सौ इकहत्तर रुपये की गवर्नमेंट दिहाड़ी दे रही है, दो सौ इकहत्तर में क्या होगा?
आज आज कुछ भी, आज गवर्नमेंट गवर्नमेंट कह रही है कि दो सौ इकहत्तर, एक मिनट मैडम, गवर्नमेंट कह रही है कि दो सौ इकहत्तर रुपये की दिहाड़ी है गवर्नमेंट दिहाड़ी। दो सौ इकहत्तर रुपये में आप मेरे को बताइए, जो जो आदमी अपनी मोटरसाइकिल से सुबह दिहाड़ी करने जाता है, अस्सी रुपये का तो वो पेट्रोल फूक के चलाएगा, बच्चों को कहाँ से खिलाएगा लाके? चोरी डकैती यही होगा और क्या होगा? यही मोदी जी चाहते हैं।
सर अब समाधान अब समाधान क्या होगा सर? क्योंकि किसान भी सड़कों पर डटे हुए हैं, पूरे देश का सिंपैथी जो है उन किसानों के साथ है, दूसरी तरफ सरकार है जो भी अपनी बातों पर अड़िग है, ऐसे में समाधान कैसे निकलेगा सर?
समाधान यही निकलेगा, चाहे वो कांग्रेस हो चाहे वो बीजेपी हो, हमारा कोई नहीं है, सब अपना अपना खा रहे हैं। नया नए युग की शुरुआत होगी, युवा बिल्कुल पढ़े लिखे आएंगे, समय लगेगा, आज नहीं हो सकता ये, हो सकता है चौबीस में हो जाए, अट्ठाईस में हो जाए, उसके बाद होगा, धीरे धीरे होगा सब कुछ। लेकिन इस कुंभकर्ण की नींद से मोदी जी को भी जगाना पड़ेगा और जनता को खुद को भी जागना पड़ेगा। जनता जब तक नहीं जागेगी यही हाल हो, इससे भी बदतर हो जाएगा।
सर पचास दिन हो गए, अभी आगे का क्या भविष्य देखते हैं आप?
पता नहीं सर, दो साल बैठना पड़ेगा कि चार साल बैठना पड़ेगा, लेकिन बैठे हैं, बड़े मज़े से बैठे हैं। मैं इन पचास दिनों में दो बार घर भी जाके आया हूँ, यहाँ भी आ जाता हूँ, घर भी जब देखना पड़ता है, मैं अकेला हूँ घर से, लेकिन सब कुछ बढ़िया चल रहा है। एक गांव से चार लोग जाते हैं तो आठ आने के लिए तैयार हैं। छब्बीस तारीख को हम, मैं उत्तराखंड उधम सिंह नगर ज़िले से हूँ, कम से कम सौ ट्रैक्टर छब्बीस तारीख को पहुँचेंगे, चौबीस तारीख को यहाँ पहुँच जाएंगे, पच्चीस में जैसा भी हमारे संगठन जो भी निर्देश देंगे हम उनके साथ हैं, उनको फॉलो करेंगे। लेकिन ये चालीस जो नेता हमने बनाए हैं संगठन में, अगर ये आज चाहें भी मोदी जी से कॉन्ट्रैक्ट करके लौट के चले जाएं, यहाँ से जूते मार के भगाएंगे, जनता नहीं जाएगी यहाँ से।
जय जवान, जय जवान।
ये चालीस मोदी जी कितना देंगे? चालीस को चार सौ करोड़, हज़ार करोड़, दस हज़ार करोड़ दे देंगे, लेकिन चालीस, ये चालीस भी अपनी मर्जी नहीं कर पाएंगे, जनता की मानेंगे, जनता इनकी नहीं मानेगी।
सर छब्बीस जनवरी को जिस तरीके से आपके प्रदर्शन की तैयारी है, अगर कानून व्यवस्था के नाम पर पुलिस आपको रोकती है तो ऐसे में क्या होगा सर?
क्या रोकेगी पुलिस? पुलिस तो हमारे साथ है, हमारे भाई हैं, सब किसान हैं, क्यों रोकेंगे? इनकी मजबूरी है, सरकार तनख्वाह दे रही है, लेकिन इनकी एक लिमिट है, ये लिमिट से बंधे हुए हैं, अपनों को नहीं मार सकते। हम ये नहीं कह रहे हैं कि मोदी जी की तरफ चले जाओ आप, नहीं, इनकी मजबूरी है, इन्होंने अपना फर्ज तो निभाना है, ये इन्होंने, इन लोगों ने अपना फ़र्ज निभाना है, चाहे पुलिस है, चाहे पीएससी है, चाहे कोई military है, चाहे कुछ भी है, इन लोगों ने अपना फ़र्ज भी निभाना है, देश का नमक खा रहे हैं वो भी निभाना है, और जो जिनके बेटे हैं, जो इनके माँ बाप परेशान हो रहे हैं, उनका फ़र्ज भी इन्होंने दोनों तरफ देखना है।
जी बिल्कुल सर, वही वही है कि सर
तो कोई थोड़ा बहुत तो इनको फ़र्ज निभाना ही पड़ेगा ना।
तो ये यहाँ पर हम लोगों ने बात की, जय जवान जय किसान जिस देश का नारा हो उस देश में किसान सड़कों पर है। इसी के समर्थन में यहाँ पर पूर्व किसान भी आए, पूर्व सैनिक भी आए हुए हैं, जो लोग पूरी तरीके से समर्थन में और बता रहे थे कि किस तरह से वो जब तक यहाँ पर किसान मौजूद रहेंगे वो भी उनके समर्थन में यहाँ पर मौजूद रहेंगे। गाजीपुर बॉर्डर से कैमरामैन सरताज के साथ मैं काविन चौहान, Newz World India के लिए।